Today we will discuss about Explore Mathematics, chapter number 4, addition, review exercise. Okay, let me start now. Complete chapter number 4 addition आप कर ही चुके हैं, उसमें आपको ऐड करनी आई गई होगी, ठीक है। अब हम आज लेते हैं रिव्यू एक्सरसाइज। एक्सरसाइज का रिव्यू क्या है, इसमें हमारे पास 4 सम्स ऐड के दिए हुए हैं। ओके, करवाए हुए हैं, वैसे भी आपको कर भी सकते हो, फिर भी मैं आपको करवा देती हूँ। 4 और 4 8, 5 और 2 इज़ 7, 2 और 4 इज़ 6, 3 और 1 इज़ 4। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, 5 एंड 2 इज़ 7, 4 और 3 is equal to 7, 3 और 1 4, 2 और 3 5, 9 और 4 इज़ 13, 13 का कैरी इज़ 1, 6 और 1 7 और 1 8, 3 और 9 12, 5 और 3 8 और 1 12 का सॉरी यहाँ पे कैरी आ जाएगा, 5 और 3 इज़ 8 और 1 9। कर सकते हो आप कैरी वाले समय, पूरा का पूरा चैप्टर आप कर चुके हो। 1 और 6 इज़ 7, 8 और 1 9, 2 और 8 इज़ 10, कैरी इज़ 1, 6 और 1 7 और 2 9। ये तो थे आपके सिंपल क्वेश्चन कि ऐड के सम्स दिए हुए थे, उनको आपने सॉल्व करना था। अब आगे क्वेश्चन आते हैं आपके प्रॉब्लम सम्स, ठीक है, मतलब कि जिनमें आपको स्टेटमेंट दी होगी और आपको उनको सॉल्व करना होगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, a supermarket sells hundred, sorry 1048 eggs in the first week. एक सुपरमार्केट के अंदर 1048 एग्स फर्स्ट वीक में सेल, सेल किए जाते हैं, मतलब कि बिक जाते हैं। A supermarket sells 1048 eggs, 1048 eggs एक सुपरमार्केट में बिक जाते हैं फर्स्ट वीक के अंदर। सेकंड वीक के अंदर कितने बिकते हैं, 1536। और मंथ कौन सा है, मार्च। मंथ कौन सा है, March. How many eggs does the supermarket sell in total? तो वो पूछ रहा है कि कितने एग जो हैं वो टोटल सेल होते हैं फर्स्ट वीक के अंदर और सेकंड वीक के अंदर। क्वेश्चन आ रहा है आपका कि फ-, मार्च के फर्स्ट वीक के अंदर 1048 एग्स फर्स्ट वीक में सेल हो-, बिकते हैं और 1536 एग्स सेकंड वीक में बिक जाते हैं। तो टोटल एग्स कितने वीक, मतलब कितने एग बिकेंगे दोनों वीक्स में, ठीक है।
तो स्टेटमेंट क्या बन जाएगी आपकी? Egg sales in first week of March is equal to 1048 eggs. Egg sell, ये आपका सेम होता है, एग सेल्स का मीनिंग भी डबल कोमा, इन का मीनिंग भी डबल कोमा। फर्स्ट की जगह क्या आ जाएगा? Second week, week same, of भी सेम, मार्च भी same, is equal to one hundred, one thousand five hundred thirty six. जब बेटा आपकी सेम लाइन होती है, ठीक है बच्चे, जब सेम लाइन होगी तो यहाँ डबल कोमा आएगा। Okay, eggs sell in first week of March is equal to 1048, eggs sell in second week of March 1536 eggs. Okay, how many total? अब total eggs sell in two weeks, two weeks, एक फर्स्ट वीक हो गया, एक सेकंड वीक हो गया, दोनों को ऐड कर दोगे आंसर आ जाएगा। ठीक है, एट और सिक्स फोर्टीन, वन कैरी, फोर और थ्री सेवन और वन एट, फाइव का फाइव, वन और one two, two thousand five hundred eighty four eggs जो हैं वो मतलब कि मार्केट के अंदर मार्च के मंथ में दो वीक्स में टोटल बिकते हैं। ठीक है, दोबारा रिवाइज कर लेते हैं। Egg sell in first week of March is equal to 1048 eggs, second week में 1536, टोटल एग्स जो सेल होते हैं दोनों वीक्स के अंदर 2584 एग्स वो होते हैं। क्लियर? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 1354 women and three hundred five sorry three thousand one thousand three hundred fifty four women and one three thousand five hundred twenty eight man went to see the cricket match. Cricket match को देखने जाते हैं। Okay, how many people in total went to see the match? कुछ तो उसमें से वुमेन्स जाती हैं, ओके, कुछ उसमें से मैन जाते हैं बेटा। मतलब कि इतनी तो वुमेन जा रही हैं मैच देखने के लिए और इतने ही मैन जा रहे हैं देखने के लिए, तो टोटल मतलब कि कितने पर्सन है जो मतलब मैच को देखने जाते हैं। तो यहाँ पे आप सिंपल स्टेटमेंट बना दोगे, number of man women Number of women see cricket match, लिखना चाहते हो लिख दो, नहीं तो रहने देना। क्रिकेट मैच कितने हैं? One thousand three hundred fifty four. आपकी कॉपी दूसरी है ना, लैंडस्केप वाली, मतलब जो है, मतलब कि ठीक है, तो आपकी कॉपी के अंदर ये वाली लाइन कंप्लीट आ जाएगी, तो आपने इसको सीधा लिख लेना है। उसके बाद number of man, same line है बेटा, मैन बस आ जाएगा। Number of man see the cricket match, कितने पर्सन थे, कितने मैन थे? Three thousand five hundred twenty eight. अब टोटल पीपल कितने हो गए? टोटल पीपल, बस टोटल पीपल ही लिख दो आप यहाँ पे, कितने हो गए? प्लस कर देंगे, एट और फोर ट्वेल्व, फाइव और टू सेवन, वन आपका कैरी आ गया, फाइव और टू सेवन और वन एट, फाइव और थ्री एट और थ्री और one four, four thousand eight hundred eighty two people जो हैं वो क्रिकेट मैच को देखने जाते हैं। Number of women see the cricket match this, number of man see the cricket match this. Total people कितने हो गए, दोनों को ऐड कर दिया, ये आपका आंसर आ गया। ओके, आई होप कि आपको सेकंड और थर्ड क्वेश्चन प्रॉब्लम सम समझ में आ गया होगा।